नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके assignment submission के बारे में। आप जानते हैं कि आज 2 December 2022 से आपके December 2022 के एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं, लेकिन आपकी जो लास्ट डेट थी असाइनमेंट सबमिट करने की वो 30 नवंबर 2022 थी और अभी तक उसको आगे एक्सटेंड नहीं किया गया है। और अगर हम मान के चलें कि अब उसको आगे एक्सटेंड नहीं किया जाएगा तो कुछ स्टूडेंट ऐसे अभी भी हैं जिन्होंने असाइनमेंट्स अपने सबमिट नहीं किए थे December 2022 के, लेकिन उन्होंने उनका hall ticket release कर दिया गया और अब उनको एग्ज़ाम देने हैं। तो अगर आप December 2022 का हॉल एग्ज़ाम दे देते हैं तो उसके बाद फिर आपके GRADE CARD पर इसका क्या असर पड़ेगा उसके बारे में ही आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो एक क्वेश्चन जो कि कल ही पूछा गया एक स्टूडेंट की तरफ से कि December 2022 का एग्जाम का मेरा जो hall ticket है वो भी रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन मैंने असाइनमेंट सबमिट नहीं किए। असाइनमेंट मैं सबमिट नहीं कर पाया कुछ सब्जेक्ट्स के, क्योंकि काफ़ी सब्जेक्ट्स के मुझे असाइनमेंट सबमिट करने थे, कुछ के नहीं कर पाया। तो अब मैं क्या उन सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम दे सकता हूँ कि नहीं? तो सबसे पहले तो मैं आपको इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन दे दूँ कि आप बिल्कुल एग्ज़ाम दे सकते हैं, उसमें किसी भी तरीके की आपको कोई समस्या नहीं आएगी। आपको December 2022 का थ्योरी एग्ज़ाम जो है जिस भी दिन आपका होने वाला है उस दिन आप आसानी से जाइए अपने एग्ज़ाम सेंटर, और जो भी प्रक्रिया उसको फॉलो कीजिए, जो भी रूल्स रेगुलेशन उनको फॉलो कीजिए और आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। ठीक, उसके बाद दूसरा कि क्या रिजल्ट आएगा या नहीं, तो आपका थ्योरी रिजल्ट जो है वो भी डिक्लेयर किया जाएगा, उस पर भी आपको किसी भी तरीके की चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपका जो थ्योरी रिजल्ट है जैसे बाकी सब्जेक्ट जैसे बाकी स्टूडेंट्स का आएगा उसी तरीके से आपका भी थ्योरी रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। लेकिन GRADE CARD पर इसका असर पड़ता है। GRADE CARD जो होता है, जो कि आप इस समय स्क्रीन पर दिख रहे हैं कि स्टेटस में नॉट completed लिखा हुआ आ रहा है, ये स्टेटस में जो नॉट completed लिखा हुआ आता है किसी सब्जेक्ट के आगे, उसको लिखे होने के दो कारण होते हैं। या तो आपने उस सब्जेक्ट का असाइनमेंट सबमिट नहीं किया या फिर आपने उसका थ्योरी एग्जाम नहीं दिया। अगर आपने किसी सब्जेक्ट का थ्योरी एग्जाम दिया है लेकिन उसमें पास नहीं हुए तब भी यहाँ पर नॉट completed ही लिखा हुआ आएगा। या फिर आपने अगर किसी का असाइनमेंट दिया लेकिन उसमें पास नहीं हुए तब भी यहाँ पर नॉट completed लिखा हुआ आएगा। आपके जो स्टेटस है किसी सब्जेक्ट के आगे उसमें completed सिर्फ तब लिखा हुआ आता है कि जब उस, आप उसका असाइनमेंट भी सबमिट कर दें और उसमें पास भी हो जाएं और थ्योरी एग्जाम भी दे दें और उसमें पास भी हो जाएं। जब आप ये दोनों काम कर लेंगे तब उस सब्जेक्ट के आगे completed लिखा हुआ आता है। और जब आपके जितने भी सब्जेक्ट आपने लिए हैं first year, second year, third year में, जब सब सब्जेक्ट के आगे completed, completed, completed लिखा हुआ आता है तब जाके आपका GRADE CARD कंप्लीट माना जाता है। उसके बाद फिर आपको जो आपकी मार्क, मार्कशीट होती है, फाइनल मार्कशीट, वो मिलती है 30 दिन के अंदर, और उसके बाद फिर आप कॉन्वोकेशन को भरने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो ये है पूरी प्रक्रिया।
GRADE CARD पर इसका असर पड़ता है तो GRADE CARD पर इसका असर पड़ता है, लेकिन आपका जो December 2022 का एग्ज़ाम जो है उसको आप बिना किसी टेंशन के दे सकते हैं। एग्ज़ाम देने के लिए भी आप एलिजिबल हैं और उसके बाद आपका थ्योरी एग्ज़ाम रिजल्ट भी टाइम पर आ जाएगा, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जब भी आपको अब आगे टाइम मिले असाइनमेंट सबमिट करने का, तो जल्दी से जल्दी अपने उन सब्जेक्ट का भी असाइनमेंट सबमिट कर देना जिनका आपने अभी तक असाइनमेंट सबमिट नहीं किया है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए।